बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं स्किलिनरी और यहाँ पे आपके सामने है बनारस की स्पेशल सफ़ेद मटर की चाट। जी हाँ, बहुत ही टेस्टी ये चाट होती है। बनाना बिल्कुल आसान है, बिल्कुल मार्केट की तरह इस रेसिपी को मैं आपको बनाना सिखाऊँगा। स्टेप बाय स्टेप इस रेसिपी को आप देखेंगे कि ये कैसे बनाई जाती है। तो यहाँ पे हमें करनी है थोड़ी सी तैयारी। तो यहाँ पे हमने लिया है सफ़ेद मटर और इसे हमने रात भर पानी में भिगो के रख दिया। अच्छी तरीके से इसे साफ़ कर लीजिए, रात भर भिगो दीजिए। जब ये फूल जाएगी, इसका पानी गिरा के दूसरा पानी हम लेंगे और कुकर में इस तरीके से डाल देंगे। तो बिल्कुल जितना हमारा मटर है उतना ही पानी हम लेंगे, साथ में नमक और थोड़ा सा मीठा सोडा इसमें डाल देंगे, जिससे कि मटर बढ़िया से गल जाए। तो मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें इसे पाँच सीटी आने तक अच्छी तरीके से पका लेना है। कुकर का ढक्कन बंद कर देते हैं, प्रेशर चेक कर लेते हैं और इसे छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास हरी मिर्चें हैं, इसे हम मिक्सी के जार में डाल देंगे। ये बहुत ज़्यादा तीखी मिर्च नहीं है, इसलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। आप मिर्ची को थोड़ा चख ले तब डालें। और यहाँ पे हम लेंगे अदरक और साथ ही हम ले लेंगे लहसुन को भी। और इन सबों का हमें दरदरा मिक्सचर बनाना है। दरदरा मिक्सचर बना के हम इसे रख लेंगे साइड में। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको मिलेगा ये दरदरा मिक्सचर अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का। इसके साथ ही इमली को हमने भिगो ली है। यहाँ पे इमली जब फूल जाए तो इसे एक लीटर पानी में आपको मसल के रख लेना है। अब यहाँ पे हमारे पास लाल टमाटर और इसे हमें अच्छी तरीके से चॉप कर लेना है। तो यहाँ पे छोटे-छोटे टुकड़ों में हमने इसे चॉप कर लिया है, जिससे कि ये गलने में आसानी होगी। और यहाँ पे कटा हुआ पनीर ले लेंगे, काजू के टुकड़े ले लेंगे, साथ ही यहाँ पे ले लेंगे हम लाल मिर्च की पाउडर और यहाँ पे हम ले लेंगे चाट मसाला, जो कि बहुत ही ज़रूरी है। कश्मीरी मिर्च पाउडर लेंगे क्योंकि हमने इसमें कलर का यूज़ नहीं किया है। साथ में घर का बनाया गरम मसाला और यहाँ पे हल्दी ले लेंगे। तो हमारे मटर हो गए हैं बॉयल और हम इसे देख लेते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से पक गए हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं, नर्म हो गए हैं। ये देखिए, बिल्कुल छूते ही ये बिल्कुल मैश हो जा रहे हैं, गल जा रहे हैं। अब यहाँ पर तो चलिए अब चाट बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे एक बड़े तवे पर हमने तेल ले लिया और यहाँ पे हम घी डाल रहे हैं। घी से बढ़िया खुशबू आती है और चाट में घी बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है। और इसमें हम आलू डाल देंगे, उबले हुए आलू। आप चाहें तो बिना आलू के भी बना सकते हैं। इस आलू को फ्राई किया जाता है, अच्छी तरीके से तेल में फ्राई कर लिया जाता है, जिससे कि बढ़िया सुनाहट आती है। और इसके बाद हम इसे, इन आलूओं को, फ्राई किए हुए आलूओं को निकाल लेंगे और इसे मैश करके हम अलग रख लेंगे। इसे हम जब चाट का मसाला बन जाएगा उसके बाद हम डालेंगे। तो इसे हम साइड में रख लेते हैं और इसे मसल लीजिएगा। अब यहाँ पे हम डालेंगे जीरा और साथ ही डालेंगे तेज पत्ता। तेज पत्ते को हम बाद में निकाल लेंगे और इसके साथ ही अदरक, मिर्च और लहसुन इसमें डाल के अच्छी तरीके से डेढ़ से दो मिनट हम पकाएंगे।
तो अदरक, मिर्च, लहसुन अच्छे से पक गए हैं। अब सूखे मसाले डालते हैं तो हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी मिर्च पाउडर और इसके साथ ही हम गरम मसाला, चाट मसाला और नमक डालेंगे। और मैं आपको फिर से यहाँ पे बता दूँ कि हम कश्मीरी मिर्च पाउडर इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि हम इस चाट में अलग से कलर नहीं डाल रहे हैं। तो मसाले को थोड़ा सा भून के अब इसमें पानी डालेंगे क्योंकि ये जो तवा है ये बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाते हैं और थोड़ा सा पानी डाल के हम मसाले को अच्छी तरीके से पका लेंगे। और जब ये मसाला पक जाएगा तो इसमें हमने जो काट के टमाटर रखा हुआ है पूरा का पूरा इसमें डाल देंगे और इसे मसाले के साथ मिला लेंगे और इसे साथ में मैश करते रहेंगे जब तक टमाटर अच्छे तरीके से सॉफ्ट ना हो जाए, इसे पकाते रहिए। तो जब टमाटर सॉफ्ट हो जाए तो इसमें काजू के टुकड़े डाल दीजिए, अच्छे से एक बार मिला लीजिए और इसके बाद हमें उबले हुए मटर को डालना है। तो उबला हुआ जो हमारे पास मटर था सारा का सारा इसमें आपको डाल देना है और फिर इसके बाद आपको अच्छी तरीके से मिक्स करना है, मिलाना है। तो यहाँ पे अच्छी तरीके से मिला लेने के बाद, मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे। पानी इसमें अच्छी तरीके से डालिए और आपको इसमें बीच-बीच में भी पानी की ज़रूरत पड़ेगी। तो जो हमने इमली का पानी बना के रखा है उस पानी को हम इस मसाले को भुन जाने के बाद डालेंगे। तो अब मैसर की मदद से अच्छी तरीके से हम मैश कर लेंगे, जिससे मटर जो है एकदम सॉफ्ट हो जाएगा और ये मसालों के साथ बिल्कुल मिल जाएगा। और अच्छी तरीके से जब ये मिल जाए, थिक हो जाए और ये जो एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए, मसाले अच्छे से पक जाए, तब हम इसमें डालेंगे पनीर को। तो यहाँ पे हमारा मसाला सूख गया है। अब हम इसमें पनीर को डालेंगे और अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, मिला लेंगे। अब यहाँ पे हम सादा पानी नहीं डालेंगे, अब यहाँ पे हम इमली का पानी डालेंगे। तो इमली को हमने मैश किया और उसमें एक लीटर पानी मिला के हमने रख लिया है। जैसे जैसे ज़रूरत होगी हम इसमें डालते जाएँगे। तो यहाँ पे हमने पानी को डाला, इमली के पानी को डाला, अच्छी तरीके से मिला लेंगे और इसमें उबला हुआ अब हम आलू डालेंगे। जो हमने आलू को उबाल के फ्राई किया था उसे हमने मैश करके रख लिया है और अब हम इसमें डालेंगे और अच्छी तरीके से इसे मिला लेंगे। और एक बार फिर से हम यहाँ पे इमली का पानी डालेंगे जिससे कि इसकी कंसिस्टेंसी ठीक हो पाए। और इसको डालने के बाद अच्छी तरीके से आप मिक्स कीजिए, मिला लीजिए। तो बस तेज़ आंच पे दो मिनट इसे इस तरीके से पका लीजिए और आपकी चाट बनके बिल्कुल तैयार है। इसके ऊपर से डालेंगे कटा हुआ धनिया।
तो जी अब चाट को हम कर देते हैं सर्व। तो इस तरीके से मिट्टी के बड़े बड़े कुल्हड़ों में इस तरीके से चाट को डाला जाता है। इसके ऊपर से देसी घी आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम थोड़ी सी देसी घी डाल देते हैं। आप चाहें तो ऊपर से प्याज, थोड़ी सी पापड़ी, जो पसंद हो वो डालिए और आपका ये मटर का चाट बनके बिल्कुल तैयार है। रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you so much.